आज मैं आपको बिना प्याज और बिना लसुन का तड़का बनाना दिखाऊंगी आपको कुछ टिप्स फॉलो करनी है वो अगर आप फॉलो करेंगे तो बहुत ही लाजवाब और स्वादिश तड़का बनेगा तो चलिए देखते हैं इसके लिए मैं क्या चाहिए आधा कप म इसे मैंने रात बर भीगो दिया था और इसमें एक टेबल स्पून मैंने राजमा भी डाले थे दोनों को साथ में ही राख को भीगो दिया था तक्रीब आठ गंटे के लिए तो इसको सोक करके रखना है और यह देखिए बिलकुल डबल हो चुकी है यहां पर मैंने एक मैं दाल को कुकर में डाला है यह स्टील का कुकर है मैं अलुविनियम का कुकर में ही यूज करती हूं स्टील का यूज करेगा और आपको डारेक्ट कुगीं करनी है अब इन दाल थी उस परतल में ठीक उसका डवल मैंने इसमें पानी डाले इतना पानी डालने से आपको आक एक टेबल स्पून नमक डाल रहे है एक दम लो फ्लेम पे 45 मिनिक्स के लिए इसे आम यो पकने देंगे 45 मिनिट बार विसल हटा दीजिए और लिप खूर के देखिए बार लेकर दाल पक्चुकी है बहुत ही अच्छी भूझ हो रहे हैं की नमक डालता इसलिए दाल अच्छी dön यह ऑच्छीन गवbor्स है अपने भुझें के लिए और आच मिल यैशी आप लुए सेटर शीजए प्रेंज रहे है तकरिबन आदिल से पॉने घंटे के लिए फिर से बॉइल आने देंगे जिब ये प्रोसेट भी बहुत ही जरूरी है इससे ग्रेवी बहुत ही बढ़िया और घारी बनेगी तरके की तियारी कर लेते हैं मैंने एक टेबल स्पून तेल लिया है उसमें मैंने दो टेबल स्पून बटर डाले है और एक टेबल स्पून जीरा डाल के इसको मिक्स कर देते है कर देते हैं तेजपत्ता और सुखी लावनिश डालेंगे आप अपने हिसाब से इस मसाले अज़स्ट कर लेज़ेगा आपको कितना तीखा चाहिए बटर कितना चाहिए यहां मैं आधेव ते वाटर यूस कर रहा हूं आधेव और उपर से डालेंगे आधेव थोड़ा नमक डालाएं ताकि टमाटर जली कल जाएं हल्दी और मिल्च डाल देंगे यह आप अपने हिसाब से डाल जीजएगा मैंने यहां एक लिस्पून हल्दी और एक टेबल स्पून लाल मिल्च का पाउडर डालाएं कश्मीरी लाल मिल्च का पाउडर बॉइल डाल डाल देंगे इसवाट एक टेबल स्पून चाट मसाला और एक टेबल स्पून अमचूर पाउडर डाल देंगे लगाई बर एक टेबल स्पून शून अमचूर अबल्चवाज। झाल ग्रेटेड अद्रक। दाल बहुती अच्छी काड़ी हो गई है। अगर आपको यह रेशिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक जरूर करियेगा। चैनल को सब्सक्राइब करना ना बोले। और बेल आइकन सब्सक्राइब आरे जगा ताकि मेरी हर लेटेस्ट वीडियो की अप्टेट्स आपको मिलती रहे। थांक्यू। झाल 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 झाल